भारत के विस्पोटक बलेबाद रिशप पंड सड़क दुर्गट्टा के बाद अभी तक टीर में वापसी नहीं कर पाए हैं फैंस बंड को खेलते देखने के लिए लंबे समय से इतिदार कर रहे हैं आईपल 2024 के आउक्षन में पंड अपनी आईपल की टीम दिल्ली के तरफ से खिलाडियों को खरीदने के लिए आउक्षन के हिस्से बने थे इसके बाद से ही बताया जा रहा है कि पंड वापसी के लिए पूरी तरीके से तयार है और अगले साल अपनी टीम दिल्ली के लिए कप्तानी भी दरेंगे इस कडी में अब एक बार फिर से पंड की चोट पर बड़ा अपडेट आया है इससे फैंस को जटका लग सकता है डेले कैपिटल से कप्तान और भारत के विस्पोटक बलेबाच इशब पंड की हेल्थ पर बड़ा अपडेट दूला है ये अपडेट किसी और में नहीं बलक कारण पंड को हार्ड एकसरसाइस करने की सलग नहीं दी गई है ऐसे में अभी यह नहीं बताया जा सकता है कि वह वापसी करने वाले हैं यह नहीं बजिस्टियाई सूत्र ने कहा कि इसमें कोई आशंका नहीं है कि पंड त्यजी से ठीक हो रहे हैं लेकिन वह एक्जक्ट हि प्रियल में दिल्ली केपिटल्स के हिस्से नहीं बन पाते हैं तो दिल्ली के लिए कौन कफ़ानी करेगा यह भी एक बड़ा सवाल बना हुआ है दोस्तो हाली में भारत की पूव दिज क्रिकेटर सुनिल गवास्कर ने कहा था कि अगर पंड एक पैर भी ठीक रहते हैं तो पूने टी-20 वर्ल्ड कप के लिए भारती टीम में शामिल करना चाहिए लेकिन पंद को जरूर खिलाना चाहिए ऐसे में पंद की वर्ल्ड कप में वापसी होती है या फिर नहीं इस पर भी फैंस की नजर होगी आपको क्या लगता है दोस्तों कमेंट वेज़े दुरूप जैसे दुमाम जान का देकलब बने रही हो दिखते रही है आप स्पोर्ट्स मैचप